पढ़ने जा रहे हैं। इस काल की क्या प्रवृत्तियां रही है, प्रवृत्तियां और पृष्ठभूमि। प्रवृत्तियों को लेकर के जो एक तरीके का क्वेश्चन बनता है फैक्ट बेस वाला, आ, कुछ फैक्ट्स दिए रहते हैं क्वेश्चन में और उसमें से आपको पूछा जाता है कौन सी है या कौन सी विशेषता नहीं है, निम्न में से आधुनिक काल की प्रवृत्ति थी या नहीं थी, इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा जाता है। तो दिमाग में इसको ना थोड़ा सा अच्छे तरीके से बिठाना, क्लियर? सीधे सीधे वन लाइनर क्वेश्चन प्रवृत्तियों में से नहीं बनते, चाहे वो आधुनिक काल की हो, चाहे वो रीतिकाल या किसी भी समय की हो या किसी भी साहित्य की हो। आधुनिक काल में जितने भी वाद हैं उन वादों की भी क्या है, प्रवृत्तियां खास है और वो हमें बेसिकली समझनी है, क्योंकि क्वेश्चन जो है एकदम, नमस्ते नमस्ते आप, क्वेश्चन जो है ना एकदम उलझाऊ टाइप के आते हैं प्रवृत्तियों से। अगर पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो वहां पर आप फंस जाते हैं। चलिए, तो हम आज आधुनिक काल की प्रवृत्तियों के बारे में बात करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे ज़्यादा जो इस साहित्य की प्रवृत्ति हमारे सामने आती है, इस समय क्या हुआ था, आधुनिक काल की शुरुआत का बेस या आधार कहें तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति रही है। कई विद्वान तो पहले हमने इस इस क्लास से पहले डिस्कस किया है, कई विद्वान तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद के साहित्य को आधुनिक काल की श्रेणी में रखते हैं। हाँ, उसके पीछे कारण क्या बताते हैं, सत्तावन की क्रांति के बाद में सब कुछ सामाजिक स्तर पर, राजनीतिक स्तर पर, धार्मिक स्तर पर, हर चीज में कुछ न कुछ परिवर्तन आया और वो परिवर्तन एक नएपन को लेकर आया, एक आधुनिकता को अपने अंदर समाये हुए आया। इस वजह से इस काल को आधुनिक काल कहना ज्यादा प्रभावी लगता है। मतलब आधुनिक काल टर्म यूज करना इसी वजह से लोग ज्यादा महत्वपूर्ण मानते हैं, जितने भी आलोचक हुए। देखिए, इस काल के भी कई सारे नामकरण हैं, सिर्फ एक आधुनिक नामकरण नहीं है। आधुनिक काल एक नामकरण नहीं, इसके बारे में थोड़ी सी बात हमने पहले की है। हमने रामचंद्र शुक्ल के और दोहरा नामकरण जो किया गया आधुनिक काल का, उस पर बात की थी। आधुनिकताओं को समेटे हुए प्रवृत्ति है। रामचंद्र शुक्ल ने प्रवृत्तियों को ध्यान में रख करके काल विभाजन और नामकरण किया है। आधुनिकताओं को समेटे हुए था ये साहित्य, इस वजह से इसको आधुनिक काल कहा।
इसकी एक अंदरूनी विशेषता क्या थी कि इसमें गद्य का आविर्भाव भी हुआ और उसका प्रयोग भी ज्यादा हुआ। गद्य की विभिन्न विधाएं जो है इस काल में पनपी और अच्छे तरीके से विकसित भी हुई। इस कारण से इसका दूसरा नाम क्या रख दिया शुक्ल जी ने, क्योंकि दोहरा नामकरण तो उन्होंने हर काल का किया है, हर कालखंड का एक दो दूसरा नाम दिया है, तो आधुनिक काल का भी उन्होंने दोहरा नामकरण करते हुए इसे गद्य काल कहा है। इसके अलावा मिश्र बंधु जो है ना, इस आधुनिक काल को क्या बोलते हैं, वर्तमान काल बोलते हैं। इसके पीछे वो समय का हवाला देते हैं। जब हम मिश्र बंधुओं का काल विभाजन और उनका नामकरण पढ़ रहे थे तो आपको बताया था कि मिश्र बंधुओं ने कोई एक एक स्केल पर उन्होंने किसी चीज को नहीं नापा है। एक नामकरण उन्होंने प्रवृत्तियों के आधार पर किया है, एक नामकरण उन्होंने अवस्था के आधार पर किया है और एक नामकरण उन्होंने समय के आधार पर किया है। तो समय रेखा पर आधारित नामकरण करते हुए इस आधुनिक काल को वो वर्तमान काल कहते हैं मिश्र बंधु। इसके अलावा रामकुमार वर्मा भी इसको आधुनिक काल ही कहते हैं। कौन? रामकुमार वर्मा। लेकिन इसका समय क्या रखते हैं रामकुमार वर्मा? 1870। 1870 ईस्वी से इसकी शुरुआत मानते हैं वर्मा जी आधुनिक काल की। एक और इंपॉर्टेंट मत है इस संदर्भ में नामकरण और इन सबसे संबंधित, वो है रामविलास शर्मा का। शर्मा जी खुद एक अच्छे कवि भी रहे हैं और एक अच्छे समीक्षक आलोचक भी रहे हैं। वो आधुनिक काल को जो जोड़ते हैं नवजागरण से। पश्चिम के विद्वानों ने पुनर्जागरण, रेनेसा ऐसे कई सारे शब्दों का इस्तेमाल किया है। आ, सबसे पहले फ्रांस में जो है ना इस शब्द का इस्तेमाल हुआ, रेनेसा वर्ड का, जिसका मतलब ही क्या था, नवजागरण या पुनर्जागरण। रामविलास शर्मा इस आधुनिक काल की प्रवृत्तियों को जोड़ते हैं रेनेसा से। रेनेसा का सीधा सीधा अर्थ क्या है? नवजागरण या पुनर्जागरण। ये एक इतिहास में प्रयुक्त एक टर्म थी और इतिहास में थी इसलिए ये हिंदी में भी आई, क्योंकि साहित्य क्या होता है, वर्तमान का इतिहास होता है। आज जो कुछ भी समाज में चल रहा है उसका एक कलात्मक इतिहास है साहित्य। और इसी चीज को ध्यान में रखते हुए रामविलास शर्मा जो है इसको नवजागरण से जोड़ते हैं, रेनेसा से जोड़ते हैं, क्योंकि काफी हद तक हर चीज में एक नयापन दिखा, एक अनूठापन दिखा। जो प्रवृत्तियां अभी तक समाज के भिन्न भिन्न अवयवों में, भिन्न भिन्न अंगों उपांगों में थी, वो नए रूप में निखर कर सामने आ रही थी।
उनका एक एक तरीके से कहें तो एक नया वर्जन देखने को मिल रहा था। और इस वजह से वो नवजागरण या रेनेसा या फिर पुनर्जागरण जैसी टर्म से रामविलास शर्मा इस बात को जोड़ते हैं। वो कहते हैं कि जो जो चीजें साहित्य में, विशेष करके वो साहित्य के बारे में बात करते हुए कहते हैं, हालाँकि उन्होंने समाज के बारे में भी इस बात को स्पष्ट करते हुए लिखा है, एक एक समाज विज्ञानी की तरह बात की है उन्होंने पुनर्जागरण काल पर। लेकिन साहित्य की दृष्टि से अगर देखें या साहित्य इतिहास की दृष्टिकोण से अगर हम इसको जांचें परखें तो वो ये कहते हैं कि जो चीज पुनर्जागरण काल के प्रभाव से या रेनेसा के प्रभाव से हिंदी साहित्य में आई, पहले वो धारा बहुत क्षीण थी, बहुत कमजोर थी, जिसको आइडेंटिफाई करना, पहचानना और उसको रेखांकित करते हुए उस पर कुछ कहना एक मुश्किल चुनौती भरा काम था, क्योंकि उस जैसी परंपरा या उस जैसी प्रवृत्ति उससे पहले हमारे हिंदी साहित्य में मौजूद नहीं थी। अब जब वो परंपरा धीरे-धीरे करके अपना स्थान बना रही थी, जैसे एक नदी में से एक छोटी सी धारा निकलती है और वो आगे बढ़ते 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 या फिर समय के हिसाब से या फिर उसके प्रवाह के हिसाब से वो एक बड़ा आकार बनाती जाती है। और मे बी ऐसा भी हो सकता है कि कुछ टाइम बाद में नदी जो अपने मुख्य रास्ते पर चल रही थी वो रास्ता बदल के उस धारा वाले रास्ते को ही अपना ले। ये निर्भर करता है नदी पर, उसके प्रवाह पर, उसकी गति पर और उसकी फ्लेक्सिबिलिटी पर। ठीक वैसे ही साहित्य में भी धाराओं का यही महत्व है। एक धारा क्षीण वेग में शुरू होती है, एक कमजोर वेग में शुरू होती है, लेकिन कुछ समय बाद में हो सकता है वही जो मुख्य धारा से, ये मान लीजिए मुख्य धारा है और इससे एक छोटी सी धारा निकली है, कोई कारण से, हो सकता है इधर ढलान हो, हो सकता है यहाँ की मिट्टी कमजोर हो, हो सकता है कि ये प्रवाह जो है उपयुक्त नहीं है, इसमें आगे कुछ चढ़ाई है, कुछ भी है। ये धारा शुरू हुई है, लेकिन हो सकता है कि कुछ समय बाद में नदी अपना प्रवाह इसी दिशा में लेकर आए। ये मुख्य धारा थी, लेकिन ये हो सकता है यहीं पे अवरुद्ध हो जाए और अब नदी का रास्ता नया बन जाए। ऐसा ही साहित्य में भी हुआ है। आप बोली के स्तर पर देखिए, इतनी सारी बोलियां थी, खड़ी बोली भी उनमें से एक थी जिसका कोई वजूद या कोई जो है ना बड़ा एक तरीके से कोई वो परिवर्तनकारी काम नहीं रहा है। लेकिन जैसे ही उसको प्रयोग में लाया गया, जैसे ही वो सहूलियत के तौर पे इस्तेमाल होने लगी भाषा की जगह पर, उसने अपना मार्ग बना लिया।
जो भाषा हिंदुस्तानी में, जिसमें उर्दू की शब्दावली हद से ज्यादा थी, जिसमें तत्सम शब्दों की भरमार थी, जिसमें अपभ्रंश के शब्दों की भरमार थी, वो धीरे धीरे करके अपना प्रवाह बदलती और क्या बन जाती, एक बोली जो थी वो एक छोटे से प्रवाह से शुरू होती है और आज आप देखेंगे विश्व की सबसे ज्यादा बोली जाने वाली जनसंख्या के हिसाब से, पर हेड के हिसाब से सबसे ज्यादा बोली जाने वाली भाषा बन गई है। खड़ी बोली ही है वो जो Hindi के रूप में बड़ी है। मंदारिन को भी पीछे छोड़ दिया उसने। ठीक वैसे ही ये एक प्रवाह था। रामविलास शर्मा कहते हैं शुरू में पुनर्जागरण या रेनेसा का जो प्रभाव समूचे विश्व पर छाया था, उसका प्रभाव हिंदुस्तानी समाज पर भी था और जब समाज में क्षीण वेग पर प्रभाव था, वही प्रभाव साहित्य में भी देखने को मिलता है, लेकिन उसको हम अंडरलाइन नहीं कर सके, उसको हम रेखांकित नहीं कर सके, उसको हम जांच परख नहीं सके। और दूसरी चीज, जब वो बहुत क्षीण वेग में था तो उसको आकलित करना या फिर उसको स्पष्ट करना, उसकी व्याख्या करना हर किसी समीक्षक आलोचक के बस की बात नहीं थी, बूते की बात नहीं थी। उसके लिए चाहिए हाई क्वालिफिकेशन, एकेडमिक नहीं लेकिन बुद्धि के स्तर पर उसमें बहुत ज्यादा सूक्ष्म दृष्टि चाहिए, तभी वो तुरंत पहचान सकता है। जैसे एक डॉक्टर होता है, आपके नस पर हाथ देते ही पहचान जाता है कि क्या बीमारी है, किस प्रकार के किस प्रकार का बुखार है, तो तुरंत पहचान जाता है। और एक सारे टेस्ट करवाने के बावजूद भी वो ठीक ढंग से आइडेंटिटी नहीं आइडेंटिफाई नहीं कर पाता कि आपको कौन सा बुखार है। यही अंतर है। हो सकता है अनुभव के कारण, हो सकता है उसका नॉलेज इतना ज्यादा हो, बहुत सारे कारण हो सकते हैं। ठीक वैसे ही उस नॉलेज की आवश्यकता थी जो मे भी हो सकता है उस समय के आलोचकों में, समीक्षकों में वो पैनी दृष्टि नहीं रही होगी, इस कारण से उसके बारे में बात नहीं की, लेकिन थी। रामविलास शर्मा कहते हैं वो धारा जो बहुत ही क्षीण वेग में शुरू हुई थी Hindi में, रेनेसा के प्रभाव के कारण, पुनर्जागरण या नवजागरण के कारण, वो हिंदी साहित्य में स्थान तो बना चुकी थी, लेकिन उसको आइडेंटिफाई नहीं किया गया। कब आइडेंटिफाई किया गया उसको, कब उसको पहचाना गया कि हाँ ये नए तरह का साहित्य है या नए विषयों पर लिखा गया साहित्य है? जब भारतेंदु काल आता है। आपने देखा होगा भारतेंदु काल में एक एक अजीब सी उहापोह है साहित्यकारों में, रचनाकारों में, कवियों में। क्या है और किस प्रकार की है? कुछ लोग राजभक्ति की बात करते हैं, कुछ लोग राष्ट्रभक्ति की बात करते हैं, कुछ लोग एक ही रचना में राजभक्ति और राष्ट्रभक्ति दोनों दर्शा देते हैं और खुद कंफ्यूज है कि किस तरफ जाएं। क्योंकि साहित्य प्रेमचंद के अनुसार जनता के आगे एक मसाल की तरह चलने वाली एक प्रकाशमान वस्तु है और वो लोगों को राह दिखाती है, रास्ता दिखाती है, उनके उनके भीतर एक एक मेधा उत्पन्न करती है।
जिसके प्रकाश में लोग जो है अपना मार्ग बनाएं, लोग अपना रास्ता तय करें, एक मंजिल तय करें, और वो वो सदमार्ग है। वो ना साहित्य में दिखाया गया मार्ग सदमार्ग होता है, वो कभी गलत रास्ता नहीं होता है। इसलिए उसको प्रकाश जैसी वस्तु से क्या किया है, कंपेयर किया है, उसकी उसकी तुलना प्रकाश जैसी वस्तु से की है। एक ज्ञान दीपक है। भारतेंदु काल में ये जो उहापोह की स्थिति है ना, वो धीरे धीरे कन्वर्ट होने लगती है। जो राजभक्ति भारतेंदुकालीन साहित्यकारों के अंदर कहीं ना कहीं थी, वो धीरे धीरे करके कमजोर होती गई और उसकी जगह राष्ट्रभक्ति लेती गई। अब हमें अच्छे तरीके से एक बड़े स्तर पर एक परिवर्तन देखने को मिला कि जो लोग राजभक्ति की बातें करते थे, राजभक्ति का मतलब सरकार की प्रशंसा करना, उस समय जो भी सरकार रहती है, अगर कोई व्यक्ति तत्कालीन सरकार की प्रशंसा करता है, भले ही वो अच्छी हो बुरी हो कैसी भी हो, वो राजभक्ति कहलाती है। बुरी बात हो करेगी राज सरकार, तब भी वो उसको अच्छा ही बताएगी। और राष्ट्रभक्ति का मतलब क्या है? देश हित में, चाहे वो कोई बहुत अच्छी बात है कोई पार्टी विशेष के लिए, कोई संस्था विशेष के लिए, लेकिन उसमें देशभक्ति कहीं ना कहीं कमजोर पड़ रही है, तो एक रचनाकार देशभक्त होने के नाते क्या करता है, उस बात का विरोध करता है, वो उसकी देशभक्ति का प्रमाण होता है। देश को सर्वोच्च पैमानों पर वो रखता है, अपनी देशभक्ति को सबसे ऊपर रखता है और अपने साहित्य में बात करता है, तो वो है देशभक्ति। राज को ऊपर रख के बात करता है, राज को ही सर्वोपरि मानता है, भले ही वो गलत हो, तो वह है राजभक्ति उसकी। भारतेंदुकालीन साहित्यकारों में ये प्रवृत्ति जो है एक उहापोह की स्थिति बनाती है, एक इस प्रकार का वो पशुपेश वाली स्थिति होती है कि उन्हें खुद समझ में नहीं आ रहा है कि किस तरफ जाएं। लेकिन धीरे धीरे करके जैसे जैसे भारतेंदु काल आगे बढ़ रहा है, वैसे वैसे ये चीज स्पष्ट होती जाती है कि लोग जो है नवजागरण के पक्ष में हैं, साथ ही साथ साम्राज्यवादी ताकतों के खिलाफ वो खड़े हैं और कवि उनके आगे खड़े हैं। धीरे धीरे ये बात स्पष्ट होती जाती है। भारतेंदु काल में इस नवजागरण काल का या फिर आधुनिक काल का एक एक वेग जो है ना वो थोड़ा सा बढ़ा है, वो लेवल बढ़ा है। आगे जब ये आधुनिक काल आगे चलता है, एक दूसरा व्यक्ति जो है जिसके नामकरण से एक नया समय आता है, जिसको हम द्विवेदी युग कहते हैं। द्विवेदी युग में जाकर के ये सामंतवादी विरोधी प्रवृत्तियां, नवजागरण की प्रवृत्तियां और ये कुछ नया करना, हटकर करना, देशभक्ति की बात, ये सब आगे चल करके एक बड़े रूप में हमारे सामने आती है।
इंपॉर्टेंट बात यह है कि इन तीनों, इन दोनों कालों में एक जब ये अटैच हो रहा है रामविलास शर्मा के अनुसार नवजागरण से, रेनेसा से, उस समय भी भारतेंदु काल में, और फिर धीरे धीरे ये द्विवेदी काल में आता है, आधुनिक काल प्रवेश करता है एक तरीके से। एक विशेष क्रम में इसका प्रवाह जो है ना आगे बढ़ता जाता है। उदाहरण के लिए ये जो धारा है ये आप मान के चलिए ये नवजागरण की धारा है। मैं राम रामविलास शर्मा की जो बात है उसको एक्सप्लेन कर रहा हूं। ये आगे चलता है, ये भारतेंदु काल है, और उसके बाद में ये यहां पर आते आते वो धारा जो बहुत व्यापक और विस्तृत बन जाती है, दिखने लगती है। एक प्रवृत्ति के तौर पर आप उसको जो है ना अंडरलाइन कर सकते हैं कि हाँ ये आधुनिक प्रवृत्तियों में से एक है। ये बात है द्विवेदी काल की। अब इन तीनों में कॉमन चीज क्या है? जैसे साहित्य में कला एक एक विशेष वस्तु होती है और वो मौजूद रहती है। अगर कला मौजूद नहीं है साहित्य में तो फिर वो साहित्य कैसा? साहित्य सिर्फ और सिर्फ भाषण देने का नाम या फिर सिर्फ और सिर्फ ज्ञान देने का नाम नहीं है, वो मनोरंजन करता है, वो मांझता है मन को, और मन को मांझने के लिए जिन जिन तत्वों की जरूरत होती है उसमें कला सबसे महत्वपूर्ण है। ज्ञान भी है, कला भी है। कला इन तीनों समय में अपने अपने स्तर पर अपने अपने तरीके से इस्तेमाल हो रही थी। नवजागरण नवजागरण काल को आप, आप अगर देखेंगे तो उस समय के साहित्य में भी अलंकार, रस, छंद इत्यादि का प्रयोग हो रहा था। ये साहित्य नवजागरण काल वाला साहित्य जो है वो रीति काल से धीरे धीरे छूट रहा था, आधुनिक विषयों को अपना रहा था। क्यों अपना रहा था? इसके पीछे एक तर्क है छोटा सा, उसको समझिए। रीति काल के केंद्र में, रीतिकालीन साहित्य के केंद्र में कौन था? आप में से कोई बताना, रीतिकालीन साहित्य के केंद्र में कौन था? किस पर साहित्य लिखा जा रहा था रीतिकाल में? सोच के जवाब दीजिएगा। करेक्ट, उस समय केंद्र में राजा था। राजा जिसकी प्रशंसा सुनना चाहता है, साहित्य वैसा ही लिखा जाता था। राजा अगर कोई सुंदरी की प्रशंसा सुनना चाहता है तो उसके दरबारी कवि जो है श्रृंगार परक रचनाएं कर रहे हैं। राजा अपनी प्रशंसा सुनना चाहता है तो राजा जो उसके दरबारी कवि है वो राजा की प्रशंसा में काव्य रचना कर रहे हैं। आम आदमी कहीं पर भी उस स्केच में नजर नहीं आता है। राजा, राजसी वैभव, ठाट बाट, श्रृंगारिकता, कल्पनाएं, ये सब हावी होता है रीतिकाल की कविता में। अब जैसे ही ये नवजागरण की धारा से जुड़ता है, कुछ नए परिवर्तन देखने को मिलते हैं अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद।
तो जो साहित्यकार रहे हैं उनके भीतर भी मानसिकता बदली। जब सामाजिक स्तर पर इतने सारे परिवर्तन हुए, देश का हर वर्ग उनसे प्रभावित हुआ, तो उन लोगों के भीतर भी क्या हुआ, मानसिकता बदली, उन्होंने भी अपनी सोच को एक एक ले, अलग लेवल पर सेट किया। अब ध्यान रखना, यहाँ से नवजागरण काल का जो समय है, रीतिकाल और आधुनिक काल का संधि काल, इस समय विशेष में देशभक्ति और अंग्रेजों की खिलाफत, साम्राज्यवाद का विरोध, ये एक सीक्वेंस में शुरू होता है। ऐसा नहीं कि अचानक से ही किसी ने अंग्रेजों के खिलाफ कविता लिख दी, नहीं, इसका एक सीक्वेंस रहा है। क्या सीक्वेंस रहा है? सबसे पहले उन्होंने विरोध किया है किसका? साम्राज्यवादी ताकतों का। और इन साम्राज्यवादी ताकतों में न सिर्फ अंग्रेज बल्कि एक एक सीक्वेंस में जिस तरह से हम लोगों पर राज किया गया था, उस सीक्वेंस में लोगों ने क्या किया है, एक के बाद एक जो साम्राज्यवादी ताकतें रही है उनका वर्णन किया है। उसके बाद वो राजाओं के खिलाफ उतरते हैं, ऐसे राजाओं के खिलाफ उतरते हैं जो अंग्रेजों के पक्ष में रहे हैं। इससे एक सूत्र मिल गया रचना करने वाले लोगों के लिए कि हमें विरोध किसका करना है, सीधे तौर पर उन लोगों का विरोध करना है जिनके हम गुलाम हैं, और अप्रत्यक्ष तौर से हमें किसका विरोध दर्ज करना है, जो इन ताकतों को एक तरीके से हौसला दे रहे हैं, इनका सहयोग कर रहे हैं, और जो क्रांतिकारी वर्ग के लोग हैं, जो परिवर्तन करना चाहते हैं, जो समाज में नवजागरण लाना चाहते हैं, इनके खिलाफ हैं, उन लोगों का हमें क्या करना है, विरोध करना है। और फिर तीसरे स्टेप पर जाकर के इन्होंने सीधे सीधे तौर पर जो है ऐसी देशभक्ति रचनाएं प्रस्तुत की, या इस प्रकार का साहित्य देखने को मिलता है जहां पर खुली चुनौती है, अंग्रेजों की आंख में आंख डाल करके जो साहित्य लिखा गया है वो सिर्फ सीधा सीधा मुखर विरोध है अंग्रेजों का। वो क्रांतिकारियों के बिल्कुल अगली पंक्ति में, जिसको कहते हैं ना हरावल दस्ता, आगे की पंक्ति का जो सेना की आगे की जो पंक्ति होती है ना, उस पंक्ति में खड़ा कभी खुद अपने आप को उस पंक्ति में खड़ा महसूस करता है। तो ये विरोध करने का भी एक सिस्टमेटिक तरीका रहा है और इसी क्रम में ये लोग आगे बढ़े। नवजागरण, देन फिर उसके बाद भारतेंदु काल आता है जहां पर वो साम्राज्यवादी ताकतों का विरोध करते हैं। क्यों? क्योंकि स्वाधीनता संग्राम हो चुका है, समाज में परिवर्तन दिखने लगे हैं, दृष्टिगोचर होने लगते हैं। एक एक सामान्य व्यक्ति जो थोड़ा बहुत नॉलेज रखता है उसको भी समझ में आने लगा है कि कुछ बदला है।
और ये बदलाव हमारे लिए क्या किस प्रकार से अच्छे और बुरे साबित हो सकते हैं, वो थोड़ा बहुत आइडेंटिफाई कर गया है। और अब उसे धीरे धीरे स्पष्ट होने लगा है कि मुझे किसका विरोध करना चाहिए और किसके पक्ष में खड़ा रहना चाहिए। क्योंकि हमें एक सफलता, भले ही अठारह सौ सत्तावन की क्रांति असफल रही है, लेकिन हमें कहीं ना कहीं एक सफलता हाथ लग चुकी थी। और वो सफलता क्या थी? आप में से कोई बताना, वो सफलता क्या थी? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में हम असफल रहे हैं, लेकिन एक स्तर पर हम सफल रहे।
लोगों के मन में ये भावना डाल दी सर कि उनको अंग्रेजों को बाहर निकालना भारत से।
हाँ, और हम कर सकते हैं। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से सौ साल पहले भी एक ऐसी ही क्रांति हुई थी, पता होगा आपको, वो भी पूरी तरीके से असफल रही थी, है ना। उसके पीछे भी बहुत सारे तात्कालिक कारण रहे। उस समय बहुत कम ना, यस करेक्ट, उस समय बहुत कम लोगों को ये विश्वास हुआ था। ये कह सकते हैं कि जो शीर्ष के क्रांतिकारी लोग थे उन लोगों को विश्वास हुआ था कि हम ये कर सकते हैं, क्षमता है, सामर्थ्य है, अंग्रेजों को यहाँ से भगाना, आजादी प्राप्त करना कोई बहुत दुष्कर काम नहीं है। उन लोगों ने ये, ये बात स्वीकार कर ली। दूसरी बार जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई, यानी कि एक बहुत बड़ा विद्रोह हुआ हर स्तर पर, उस विद्रोह ने भारतीय लोगों के आत्मविश्वास को लौटाया। अभी तक जिनकी मानसिकता 100% गुलामी वाली हो चुकी थी, उनके अंदर 1% भी उस गुलामी के खिलाफ आवाज उठाने की जो शक्ति पैदा हुई, वो हमारा, वो हमारी सफलता थी। वो इस अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की सफलता थी। अब नहीं लगने लगा कि जब कंपनी की सरकार खत्म हो सकती है तो एक दिन ऐसा भी आएगा कि ये अंग्रेज सरकार जो अभी ब्रिटिश क्राउन के पास चली गई है सत्ता, वो भी एक दिन हम खत्म कर सकते हैं, उसको भी जड़ से उखाड़ फेंकने की शक्ति हमारे अंदर मौजूद है अगर हम धारणा कर ले तो। ये आत्मविश्वास जो है ना वो पैदा हुआ, और इस बात का परिणाम ये हुआ जी, जो ये आत्मविश्वास पैदा हुआ ना, इस बात का परिणाम ये हुआ कि अंग्रेजों की जो सरकार थी वो भी कहीं ना कहीं थोड़ा पीछे खिसकी है। उसको भी अब डर लगने लगा है कि विद्रोह खतरनाक चीज है, और भारत जैसे देश में जहां पर जनसंख्या की भी अधिकता है और लोगों को हमने इतना उनका खून चूस लिया है कि अब उनके पास कुछ है भी नहीं, ऐसे में वो डू और डाई वाली सिचुएशन में होंगे। उनको भी एक डर लगने लगा, वो भी यहाँ के हित में, दिखावे के तौर पे यहाँ के हित में काम करने की सोचने लगे। और जब ये सारी चीजें परिवर्तित हुई ना, तो एक आत्मविश्वास जो अभी तक बिल्कुल जीरो लेवल पर था, सोच भी नहीं सकते थे आजादी की बात को, वो लोग भी आजादी के बारे में ख्याल रखने लगे, सोचने लगे। और ये चीज साहित्य के माध्यम से और मुखर होती गई।
बहुत सारे ऐसे परिवर्तन हुए जो जो हमने डिस्कस किए कि आधुनिकता का मतलब क्या, क्यों आधुनिक काल कहते हैं हम इसको, क्या इसको आधुनिक काल कहा जाना चाहिए कि नहीं। पिछली एक क्लास में हमने इस पे पूरा डिस्कस किया था। उन सारी बातों को मद्देनजर रख के अगर हम सोचें तो एक स्पष्ट रूप से एक जो है ना रेखांकित किया जा सकने वाला काम हो चुका था और भारतीय जनता स्पष्ट रूप से उसको समझने लगी थी कि परिवर्तन हो रहा है, भले ही वो बहुत स्लो स्पीड में हो रहा है लेकिन कुछ बदलाव हो रहा है। और यही स्पीड अगर हमने रखी तो मे भी हो सकता है बहुत जल्दी हमें आज़ादी मिल भी जाएगी। रामविलास शर्मा क्या कहते हैं कि जो चीज नवजागरण काल के नवजा नवजागरण से आरंभ हुई थी, रेनेसा के प्रभाव के कारण भारतीय समाज में आई थी, वो भारतेंदु युग में और ज्यादा विस्तृत हुई। उसका प्रभाव क्षेत्र भारतेंदु काल में बढ़ा। जो कंफ्यूजन कवियों, साहित्यकारों और यहाँ के साहित्य में मौजूद था, राजभक्ति और राष्ट्रभक्ति के बीच एक एक डामाडोल सिचुएशन थी, वो क्लियर होने लगी कि हाँ हमें अब राष्ट्रभक्ति की ही बात करनी चाहिए। और ये बात द्विवेदी युग में जाकर पूर्ण रूप से स्पष्ट हो गई। साम्राज्यवाद का विरोध करना, राष्ट्रभक्ति की बात करना, हमारा जो अतीत है जैसा भी है, क्योंकि बहुत एक एक विराट सभ्यता का हिस्सा है हम, एक महान सभ्यता का हिस्सा है हम, तो हमारा अतीत तो उतना ही अच्छा है, उतना ही सुंदर था। उस अतीत के गुणगान करके आपने देखा भारत भारती में अतीत का गुणगान करके वर्तमान की समय को सोचना, कैसे हम उसको एक तरीके से इस समस्याओं को कैसे हम टेकल करें और आगे भविष्य के लिए हम क्या योजना बनाएं, इस प्रकार की जो मनसा है वो साहित्य में दिखने लगी द्विवेदी युग में। यानी कि द्विवेदी युग में आकर के ये सामंतवादी सामंतवाद की विरोधी प्रवृत्तियां, राष्ट्र हित की बात करना, राष्ट्रभक्ति की बात करना, अपने आप को सर्वश्रेष्ठ साबित करने की बात करना या ऐसा सोचना, ये जो है विचारधारा ये और ज्यादा पुष्ट हुई और धीरे धीरे करके एक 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 क्रांतिकारी वर्ग जो है वो विकसित होने लगा। आगे चल करके आप देखेंगे विशेष करके छायावाद के बाद का जो समय है ना, वो समय ऐसा है कि अचानक से एक एक पुशअप मिला साहित्य की तरफ से स्वाधीनता संग्राम में। हर हर व्यक्ति ने इस पर लिखा है कुछ न कुछ। आप देखेंगे इस समय विशेष में द्विवेदी युग और उसके बाद के समय में हर व्यक्ति जो हिंदी साहित्य से जुड़ा है, जो साहित्य से जुड़ा है, वो कोई ना कोई कारण से, कोई ना कोई आंदोलन का हिस्सा होने की वजह से जेल की यात्रा करके आया है। यानी कि वो खुद इसमें लगे हुए थे इस काम में। क्लियर? तो सबसे बड़ी प्रवृत्ति जो हमें इस काल में दिखाई देती है, आधुनिक काल में, वो है राष्ट्रीयता की भावना और अतीत का गौरवगान।
आधुनिक काल की मुख्य प्रवृत्ति है, उन्होंने अपनी खुली आंखों से देखा, महसूस किया कि जो हमारे एक तरीके से कहे, क्योंकि वो आप पूरे के पूरे भारतवर्ष को अपना परिवार मानते थे, तो कभी ये समझने लगे थे, सहृदयी व्यक्ति होता है कभी, तो ये समझने लगा कि मेरे परिवार के लोग इस तरह से क्यों छटपटा रहे हैं। ये पीड़ा आप मैथिली शरण गुप्त के यहाँ पर देखेंगे, आप निराला के यहाँ पर देखेंगे, बहुत सारे ऐसे कवि हैं जिनके यहाँ पर ये पीड़ा जो है आप देखेंगे कि क्यों ऐसा हो रहा है। भवानी प्रसाद मिश्र के यहाँ पर देखिए, उनका हृदय भक्ति रीति और श्रृंगार परंपरा से हट गया जब उन्होंने देखा कि मेरे देश के लोग जो है इस प्रकार से जो है इस तरह की स्थिति में है, इस तरह की दुर्दशा में है कि उसको देखना तक जो है मुनासिब नहीं हो रहा है। ऐसी स्थिति में भक्ति रीति और इन सब चीजों से उनका मन हट गया। भारतेंदु काल में भी कुछ कवि श्रृंगारिक रचनाएं कर, कुछ नहीं अधिकतर कवि श्रृंगारिक रचनाएं कर रहे थे, रीतिकालीन परंपरा का ही अनुसरण कर रहे थे, लेकिन धीरे धीरे करके उस परंपरा से लोग कटने लगे थे और अब राष्ट्रभक्ति की बात करने लगे थे। इन कवियों ने देशवासियों को उनके अतीत गौरव को याद दिलाकर उनमें एक उत्साह भरा, एक जोश भरा। और भारतेंदु युग के बाद जब द्विवेदी युग आया, उसके बाद में भी ये भावना बनी रही और ये कहना चाहिए कि भावना और ज्यादा बढ़ी, इसका विकसित रूप हमें देखने को मिला। भारतेंदु हरिश्चंद्र देखिए, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध देखिए, मैथिली शरण गुप्त को देखिए, आप माखनलाल चतुर्वेदी को देखिए, सुभद्रा कुमारी चौहान को देखिए, रामधारी सिंह दिनकर, श्याम नारायण पांडे, और फिर उसके बाद आप जो है ना आधुनिक संदर्भों में जब हमें आजादी मिल गई तो उसके बाद भी दुष्यंत कुमार के यहाँ पर देखिए, हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए। आजादी तो मिल गई, उसके बाद भी ये स्थितियां क्यों, हाँ, वो जो आजादी का सपना देखा था वो टूटता नजर आया उनको, तब वो ऐसी बात करते हैं, तब वो ये बात कहते हैं। इन्होंने देश का अतीत गौरव गा करके राष्ट्रीयता की परंपरा को और ज्यादा विकसित रूप दिया। वो जो राष्ट्रवाद की धारणा थी, राष्ट्रवाद की विचारधारा थी, उसको एक प्रखर वेग में लेकर आए। क्लियर? ये प्रधान प्रवृत्ति है, तो आप मुख्य प्रवृत्ति कह सकते हैं। क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता है, आधुनिक काल की मुख्य प्रवृत्ति निम्न में से कौन सी है, और यहाँ पर ऑप्शन में आपको चारों ही आधुनिक काल की प्रवृत्तियां देखने को मिलेगी, तो आपको इस पर टिक करना है। राष्ट्रीयता की भावना।
बिल्कुल करेक्ट। सिंहासन खाली करो कि जनता आती है, दिनकर की कविताएं हैं ना, हरिऔध की कविताएं हैं, मैथिली शरण गुप्त की, माखनलाल चतुर्वेदी की कविताएं हैं, भवानी प्रसाद मिश्र की कविताएं हैं। इन सबको देखिए आप, यहाँ पर राष्ट्रीयता हावी है और हमारे अतीत का गौरव किया गया है। विशेष करके भारत भारती में तो तीनों कालों का एक तरीके से मिश्रण करके रचना प्रस्तुत की गई है। और ये क्वेश्चन एक बार आपको दिया भी था शायद। दूसरी प्रवृत्ति जो आधुनिक काल में हमें दिखाई देती है, द्विवेदी युग के बाद एक समय ऐसा आता है जब, जब चारों तरफ नृशंस हत्याएं हो रही है, लोगों को बेवजह मारा जा रहा है, सब कुछ इस तरीके का हो रहा है जो ऊपरी तौर पर एक विध्वंस को, विध्वंस का एक रूप है। बेवजह अंग्रेज लोग यातनाएं दे रहे हैं, कष्ट दे रहे हैं, जनता दुख भोग रही है। ऐसे में फिर से वही स्थिति बन गई। पता है आपको, जैसे भक्ति काल के समय क्या हुआ था, भक्ति काल की पृष्ठभूमि को हमने समझा था तो देखा था कि युद्ध जब समाज का एक अनिवार्य विषय बन गया और उसमें हरेक को भाग लेना आवश्यक हो गया, ऐसी स्थितियों में मन जो है भक्ति की तरफ भागा। छायावाद का भी यही बेस है। आधुनिक काल में जब भारतेंदु काल और द्विवेदी युग का ये जो समय है, इस दौरान बहुत सारे क्रांतिकारी परिवर्तन भी हुए, बहुत सारे क्रांतिकारी आंदोलन भी हुए और उन आंदोलनों में लोग जो है लगातार रत रहे। मरने मारने से किसी को कोई फर्क नहीं पड़ रहा था, न अंग्रेजों को मरने मारने से फर्क पड़ रहा था, न हिंदुस्तानी लोगों को, क्योंकि उनका मकसद क्या बना दिया था, आजादी। यानी कि इन प्रकरण हमें आजादी लेनी। तो समाज में एक एक अजीब सा माहौल बन गया था और सारी जो स्थूल चीजें थी उनका कविता वर्णन कर रही थी, मारो काटो इन चीजों का वर्णन कर रही थी, खून भक्ति ये सारी चीजें। अब कुछ कवियों के यहाँ पर विषय परिवर्तन होता है, जैसे आद, जैसे आप देखेंगे आदिकाल के तुरंत बाद में भक्ति काल का जब समय आता है तो कुछ कवि जो है अपनी धारा बदलते हैं, अपनी कविता का विषय बदलते हैं। वही चीज यहाँ पर दिखाई दी, छायावाद का उद्भव होता है। ये जो स्थूल चीज थी, यानी कि आ, समाज में उन घटकों का वर्णन जो दिखाई दे रहे हैं, द्विवेदी युगीन कविता, भारतेंदु युगीन कविता जो घटक समाज में हमें खुली आंखों से दिखाई दे रहे हैं उनका वर्णन कर रही थी। अब छायावादी कविता क्या कर रही है, इन स्थूल चीजों के भीतर जो चीजें हमें नहीं दिखाई दे रही है, और क्या चीज नहीं दिखाई देती, अनुभूतियां।
हमारे अंदर के इमोशंस, भाव जो हमें नहीं दिखाई दे रहे थे। कविता कहीं ना कहीं धीरे धीरे इन भावों के मार्ग पर चलने लगी, भावों को अपना विषय बनाने लगी। और जब वो भावों को विषय बनाने लगी तो उस वो रास्ता जो है वो धीरे धीरे करके कहाँ जाके मिल रहा था, एक एक अद्भुत और रहस्यमयी दुनिया में जाकर के उस रास्ते का अंत हो रहा था। बल्कि ये कहना चाहिए कि उस रास्ते का कोई अंत हो ही नहीं रहा था। यहाँ पर यहाँ तक पहुंचते पहुंचते अंधेरा होता है और आगे क्या है, कैसी दुनिया है, कवि किस दुनिया में ले जाकर किसी व्यक्ति विशेष को जो उसका पाठक है, जो उसका श्रोता है, उसको किस दुनिया तक ले जाना चाहता है, कहाँ तक की यात्रा करवाना चाहता है, वो स्पष्ट नहीं हो रहा था। एक रहस्यमयी दुनिया में ले जाकर उसको छोड़ देता है, एक रहस्यमयी भावभूमि में ले जाकर उसको छोड़ देता है। वास्तविक दुनिया से क्या कर रहा है, स्थूल है दुनिया तो, है ना, वो हम आंखों से देख सकते हैं, उनको टच कर सकते हैं, ये दुनिया है। और इस दुनिया, वास्तविक दुनिया से वो क्या कर रहा है, पलायन करवा रहा है उसको। ये जो प्रवृत्ति है, इस प्रवृत्ति की भी कुछ रचनाएं देखने को मिलती है और जो लोग इस प्रकार की रचनाएं कर रहे थे वो छायावादी कवि कहलाए। तो दूसरी प्रधान प्रवृत्ति क्या है आधुनिक काल की? छायावाद। स्थूल के प्रति सूक्ष्म विषयों का एक तरीके का विद्रोह जब कविता के रूप में दिखाई दिया, वो छायावाद कहलाया। छायावाद शब्द का स्पष्ट रूप से अर्थ क्या है वो हम आगे जब छायावाद पढ़ेंगे तब उसका पूरा अध्ययन करेंगे। इन शॉर्ट ये समझ लीजिए, छायावाद का मतलब है कविता के, कविता का जब अर्थ ग्रहण किया जाए तो उस अर्थ की छाया कहीं और पड़ रही है। जैसे एक आदमी मान लीजिए यहां खड़ा है और इस आदमी की छाया धरती पर यहां पड़ रही है। अगर मान लीजिए कोई आदमी यहां से देख रहा है तो हो सकता है उसे सिर्फ यही आदमी दिखाई दे, कोई और रीजन की वजह से ये वाला आदमी ना दिखाई दे, कोई भी रीजन हो सकता है मे बी, उसकी वजह से ये वास्तविक आदमी नहीं दिखाई दे रहा, जो स्थूल रूप में वो नहीं दिखाई दे रहा, बल्कि उसकी छाया, सूक्ष्म रूप जो है उसका, वो यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसको हकीकत मान लेना, इसको सच मान लेना, इसका ही उसे आभास होना, ये छायावाद है। कविता का जो अर्थ था वो अर्थ एक एक रहस्यमयी दुनिया की यात्रा करवाता है, एक रहस्यमयी दुनिया में ले जाकर छोड़ देता आपको, वही छायावाद कहलाता। ज्यादातर कवियों ने, छायावादी कवियों ने अपने भावों की अभिव्यक्ति की है, अंतर्मन की अभिव्यक्ति की है, जो वो लोग महसूस करते हैं उसको उन्होंने अपनी कव, अपने काव्य का विषय बनाया। यहाँ पर विरह है, पीड़ा है, दुख है, दर्द है, इस तरीके की रचनाएं देखने को मिलेगी आपको, जो अंतर्मन को प्रकट करती है, जो शरीर के भीतर सूक्ष्म अति सूक्ष्म चीजों को स्पष्ट करती है। इस प्रकार की रचनाएं जो है छायावाद के दौरान लिखी गई। भारतेंदु युग और द्विवेदी युग में रीतिकालीन श्रृंगार धारा जो बिल्कुल क्षीण पड़ गई थी, चल रही थी, द्विवेदी युग तक रीतिकाल की धारा चल रही थी, लेकिन बहुत कमजोर पड़ गई थी। कुछ जगह पर आपको यहाँ पे ये डिफरेंस मिलेगा। अब इसी परंपरा का जो रीतिकाल की जो धारा क्षीण कमजोर पड़ गई थी श्रृंगारिक रचना वाली, इसकी एक धारा, इसको समझने के लिए इस, इस पर गौर कीजिएगा। ये है रीतिकाल, ये पॉइंट रीतिकाल का है। रीतिकालीन कविता में श्रृंगार इस तरीके से कम होता जा रहा है धीरे धीरे करके। अब ये आ जाता है समय आपके भारतेंदु काल का, ये मान लीजिए ये भारतेंदु काल का समय और ये है द्विवेदी युग का समय। यहाँ पे बिल्कुल कमजोर हो गई, राष्ट्रीयता हावी हो गई, साम्राज्यवादी ताकतों का विरोध करना हावी हो गया कविता में, लेकिन धारा फिर भी चल रही है। यहाँ पर ये समझ लीजिए छायावाद आता है। इस धारा की मुख्य प्रवृत्ति क्या है? श्रृंगारिकता। लेकिन इसमें और छायावादी कविता की श्रृंगारिकता में अंतर क्या है? ये स्थूल श्रृंगारिकता को मुख्य मानती है, यानी कि स्थूल श्रृंगारिकता का वर्णन करती है, जैसे नारी की देह का वर्णन। और छायावादी कविता में वर्णन तो श्रृंगारिकता का भी है, लेकिन वो कैसा है? अति सूक्ष्म, स्त्री मन की श्रृंगारिकता का वर्णन किया है, भावों भावों में श्रृंगारिकता का क्या महत्व है उसका वर्णन किया है। श्रृंगारिकता के अंदरूनी पक्षों को इस कविता ने, छायावादी कविता ने वर्णित किया है। ये धारा श्रृंगारिकता वाली सूक्ष्म रूप से चल रही है अभी। जैसे ही प्रगतिवाद आता है, प्रगतिवाद के बाद ये धारा और क्षीण पड़ जाती है, बहुत कम। छायावाद की कविता में श्रृंगारिकता दिखाई देती है आपको। उदाहरण के तौर पे आप देखिए निराला की कविता। निराला की पहली कविता कौन सी, किसी को याद है नाम?
परिमल सर।
निराला, करेक्ट।
सर जूही की कली।
निराला की पहली कविता, मैम रचना नहीं कविता पूछा था ना, पुस्तक का नाम नहीं पूछा था। जूही की कली, इस कविता के बारे में आपने क्या सुन रखा है?
जूही की कली के बारे में कुछ सुना है? इसकी इसकी विशेषताएं, इस कविता के बारे में क्या विवाद रहा था?
सर इसमें ऐसे पवन को नायक और जो जूही की कली थी उसको नायिका के रूप में थोड़ा श्रृंगार अ, की तरह प्रस्तुत किया था।
हाँ, अब देखिए, अब इसको थोड़ा और नजदीक जाके समझते हैं। जूही की कली निराला की पहली कविता है और ये कविता हर साहित्यिक पत्रिका से रिजेक्ट होकर आई। इसको किसी पत्रिका वाले ने छापा ही नहीं, ये कहकर फेंक दिया कि ये कविता तो काम की नहीं है, इसमें ना अश्लीलता है, इसमें हद से ज्यादा श्रृंगार है, इस कविता को जो है स्थान नहीं देना चाहिए। क्यों क्यों नहीं देना चाहिए, क्यों ऐसी चीजें, क्यों ये बातें क्यों हुई थी, इसके पीछे आपको पता है कारण क्या रहे? ये भारतेंदु काल में और द्विवेदी युग में राष्ट्रीयता वाली जो बात है ना, राष्ट्रीय भावना वाली बात, वो धीरे धीरे बढ़ रही थी और श्रृंगारिकता वाली जो बात है जो यहाँ पर स्पष्ट की है, वो धीरे धीरे क्या हो रही है, क्षीण पड़ रही, कमजोर पड़ रही। जैसे ही छायावाद आता है, जूही की कली निराला कविता लिखते हैं, इसमें एक वैसा ही सौंदर्य बोध दिखाई देता है, श्रृंगारिकता दिखाई देती है जो रीतिकालीन कविता में है। लेकिन अंतर क्या है दोनों में, मैंने पहले ही बताया था आपको, रीतिकालीन कविता में मांसल सौंदर्य का वर्णन किया गया है, छायावादी कविता में मन के आंतरिक सौंदर्य का वर्णन किया गया है, आत्मा के सौंदर्य का वर्णन किया गया है। जूही की कली कविता में नायक नायिका के तौर पे पवन को ना, जिसको हम देख नहीं सकते, उसको नायक के तौर पे स्थान दिया है और जूही की कली को नायिका के तौर पे कवि ने स्थान दिया है। मांसल वर्णन दोनों का नहीं है, लेकिन फिर भी रीतिकालीन कविता की तरह ही श्रृंगारिकता मौजूद है। ठीक वो ही प्रतिक्रीड़ा है, सब कुछ वैसा ही है जो आप रीतिकाल की कविता में एक नायक, एक लौकिक नायक और नायिका के वर्णन में देखते हैं। ये जो बहुत बड़ा अंतर था छायावादी कविता की प्रवृत्तियों में, ये निराला के काव्य से स्पष्ट हुआ जन्म। और फिर इसके बाद जब निराला की जूही की कली को छाप दिया गया और ये रचना जो है एक श्रृंगारिक रचना के तौर पे प्रचारित हुई, उसको कुछ लोगों ने जो है एक तरीके से अश्लील साहित्य कह करके पुकारा। यहां से परिवर्तन होना शुरू। जो ये धारा चल रही थी रीतिकाल की श्रृंगारिक परंपरा वाली, वो धारा फिर से छायावादी कविता के जन्म से आगे बढ़ने लगी, लेकिन इसका रूप बदला था।
श्रृंगारिक वर्णन छाया रीतिकालीन कविता में दैहिक था, छायावादी कविता में आंतरिक है वो, है ना। एक देह के भीतर किस प्रकार के सामाजिक श्रृंगारिक विकार हो सकते हैं, मनोविकार हो सकते हैं, उनका वर्णन छायावादी कविता करती है। कब पैदा हुई? पहले विश्व युद्ध के समय से ही ये बातें धीरे धीरे जो है साहित्य में चलने लगी थी, और पहले विश्व युद्ध के खत्म होने के बाद तो ये मुखर होकर के साहित्य में अपना स्थान बनाने लगी थी। व्यक्तिगत धरातल पर प्रभाव और कल्पना लोक में प्रकृति का प्रेम, कौन कौन सी चीजें ध्यान रखना। प्रकृति प्रेम, नारी सौंदर्य को इस कविता ने, छायावादी कविता ने चित्रित किया, लेकिन दोनों में ही स्थूल नहीं बल्कि सूक्ष्म चित्रण है। स्थूल और सूक्ष्म में अंतर समझिए। देखिए, एक तो मान लीजिए एक ए नाम का कोई आदमी है, ठीक है, और एक इसको हमने नाम दे दिया कि ये ए है। ये आदमी जब आपके सामने आता है तो आप उसको तुरंत पहचान जाते हैं कि हाँ ये तो ए है। और एक आपको इसके बारे में कोई बताता है, ये ना एक ए नाम का व्यक्ति और उसकी ये ये क्वालिटी है, ये ये उसकी क्वालिफिकेशन है और इस तरीके से वो दिखता है। अब दूसरी कंडीशन में ये ए नाम वाला व्यक्ति आपके सामने मौजूद नहीं है, इसका सिर्फ और सिर्फ क्या प्रस्तुत किया गया है, एक सूक्ष्म रूप, एक बहुत ही एब्स्ट्रैक्ट रूप आपके सामने रखा गया है। और ऐसा भी होता है कि कई बार कि हम पहचान जाते हैं, जब पहली बार वो व्यक्ति मिलता है उसके बारे में पहले हम जानते हैं, पहले उसके बारे में बताया हुआ है हमें, उसका रूप रंग आकार प्रकार विधान सब कुछ बताया हुआ है, तो हम पहली बार जब इस ए नाम के व्यक्ति से मिलते हैं तो उसको पहचान जाते हैं। एक और क्लियर इसका एग्जाम्पल देखिए, राम हुए मान लीजिए ना, अयोध्या के राजा राम थे और उनका व्यक्तित्व उतना ही मर्यादा से युक्त रहा होगा। अब हमें क्या किया गया है, उनके एब्स्ट्रैक्ट रूप के बारे में बताया गया है, उनके सिर्फ सूक्ष्म रूप के बारे में बताया है, वो कैसे दिखते थे, उनका व्यवहार कैसा था, उनकी, उनका मन कैसा था, उनकी वाणी कैसी थी, इसके बारे में हमें एक सिर्फ आइडिया दिया गया। अब मान लीजिए राम मौजूद आपके सामने कभी मिल जाए, खुद शरीर के रूप में, दैहिक रूप में, वो रूप कैसा होगा? वो राम का स्थूल रूप होगा। और सिर्फ आपके पास सिर्फ राम से रिलेटेड डेटा है तो वो रूप कैसा है? सूक्ष्म रूप है। आपने उसको फिजिकली नहीं देखा है तो वो सूक्ष्म रूप है, और जब आप फिजिकली उनको देखते हैं, उस चरित्र को देखते हैं, तो वो उसका स्थूल रूप है। छायावादी कविता और रीतिकालीन कविता में ये सबसे बड़ा अंतर है। रीतिकालीन कविता में श्रृंगारिकता स्थूल रूप में है और छायावादी कविता में सूक्ष्म रूप में है। आंतरिक आंतरिक पक्ष को स्पष्ट करती है।
राम हट्टे कट्टे हैं, छह फीट की हाइट है। एक तो आप उनको अपनी आंखों से देखते हैं स्थूल रूप में, और एक आप एक सेंटेंस में सिर्फ उनका वर्णन सुनते हैं। ये जो अंतर है ना, यही अंतर छायावादी कविता में और रीतिकालीन कविता में है। और वो छायावादी कविता रीतिकालीन कविता से इसलिए भी थोड़ी सी भिन्न है, वो एब्स्ट्रैक्ट लेवल पर, सूक्ष्म लेवल पर चीजों को दिखाती है, उन विकारों को प्रकट करती है, स्पष्ट करती हुई उनके बारे में बात करती है और एक ऐसी दुनिया में ले जाकर छोड़ देती है जहां रहस्य है, उसके बारे में पूर्ण रूप से कोई नहीं जानता है। रीतिकालीन कविता की यात्रा इतनी लंबी चौड़ी नहीं है, वो सिर्फ स्थूल रूप का वर्णन कर देती है और खत्म कर देती है यहीं पर कविता को। छायावादी कविता सूक्ष्म रूप का वर्णन करते हुए आपको एक ऐसी यात्रा पर ले जाती है जो यात्रा रहस्यमयी दुनिया में जाकर के खो जाती है। वहां जाकर के आप जो है विलीन हो जाते हैं, भटक जाते हैं, इधर उधर कहीं ना कहीं गुम हो जाते हैं और यात्रा आपकी अनवरत जारी रहती है जब तक आप कविता की भावभूमि से वापस नहीं लौटते हैं तब तक। और आपकी जो ये कविता है रीतिकालीन कविता, उसमें ऐसी कोई चीज का वर्णन आपको नहीं देखने को मिलता है। सिर्फ जो दुनियावी चीजें हैं, स्थूल चीजें हैं, फिजिकली जो चीजें अवेलेबल है, जिनको आप छू सकते हैं, जिनको आप अपनी खुली आंखों से देख सकते हैं, उन चीजों के बारे में वर्णन कर रही है और उसी की विशेषताओं को दिखा रही है। छायावादी कविता में प्रकृति और नारी के सौंदर्य को चित्रित किया गया, वो भी सूक्ष्म स्तर पर, ऐसे कल्पना लोक में ले जाकर के छोड़ देता है जो यथार्थ से मैच तो करता है, यथार्थ से मिलता जुलता तो लगता है, लेकिन वास्तव में नहीं है, छाया है वो। जैसे मैंने बताया ना, ए नाम के व्यक्ति की आपने एक छाया देखी, यहां पर खड़ा था वो, उसकी आपने यहां छाया देखी। अब यहां ये आदमी है तो सही, लेकिन जो आपने देखा है वो हकीकत नहीं है, वो उसका आभास मात्र है, वो उसकी छाया मात्र है। ये छायावाद।
हेलो सर, जो कल्पना हुई वो सूक्ष्म हुआ या स्थूल हुआ, और वास्तविकता क्या हुई इन दोनों में, मतलब किससे हम इसका संबंध मानेंगे कल्पना का?
कल्पना तो सूक्ष्म, कल्पना तो सूक्ष्म ही है, वास्तविकता स्थूल है।
और वास्त, वास्तविकता स्थूल है, ठीक है सर, ठीक है।
जैसे इस इस आदमी की छाया, ये आदमी तो स्थूल रूप में है ना, फिजिकली यहाँ पे खड़ा है, लेकिन कोई वजह से हमें दिखाई नहीं दे रहा है, आ, कोई कोई रीजन रहा होगा, इसकी छाया हमें दिखाई दे रही है और हम इसे ही क्या मान लेते हैं, वास्तविक मान लेते हैं।
ये
जैसे जयशंकर प्रसाद की जो कविताएँ हैं सर, उसका अगर शाब्दिक अर्थ देखेंगे तो अर्थ अलग निकलेगा और वास्तव में वो कुछ कहना कुछ और चाहते हैं।
हाँ, भावार्थ जो है ना वो आपको ऐसे कल्पना लोक में ले जा करके छोड़ देता है, एक ऐसी यात्रा पर आपको रवाना कर देता है जो कभी खत्म नहीं होती। चलते रहो, चलते रहो, चलते रहो, चलते रहो, जब तक आप कविता की भावभूमि, मैंने कहा ना भावभूमि से जब तक नहीं उतरते हैं, भावभूमि से जब तक नहीं लौटते हैं, तब तक आपके लिए वो यात्रा अनवरत जारी रहती है। रीतिकाल की कविता इतनी लंबी चौड़ी यात्रा पर नहीं भेजती आपको, वो सिर्फ है ना कल्पनाओं में जरूर आपको जो कुछ देर के लिए लगा देती है। आप नारी के दैहिक सौंदर्य की कल्पना करने लगते हो। प्रकृति का वर्णन कम है लेकिन फिर भी आप प्रकृति की सुंदर सुंदर जो है सिनेरी आपके दिमाग में आने लगती है, काल्पनिक लोक में आप खो जाते हैं लेकिन कुछ देर के लिए। और छायावादी कविता सूक्ष्म से सूक्ष्म स्तर पर धीरे धीरे एक अनवरत यात्रा पर आपको ले जाकर छोड़ देती है, जिसका अर्थ स्पष्ट नहीं है, उस दुनिया में क्या हो रहा है वो भी नहीं पता है। जैसे एक अंधेरी गुफा में आपको छोड़ दिया जाए तो आपको पता लगेगा कहाँ क्या है, नहीं पता है। और एक एक प्रकाशमान कमरे में आपको छोड़ दिया जाए तो आप एक एक चीज को छू कर देख सकते हैं और पता कर सकते हैं कि यहाँ कौन सी चीज है, वहां कौन सी चीज है। ये अंतर।
तो सर इसका अर्थ ये हुआ कि सूक्ष्मता जो है वो छायावाद में अधिक है और स्थूलता रीतिकालीन कविता में।
हम्म, रीति रीति काल बिल्कुल। जैसे जैसे किसी नायिका का वर्णन है ना, तो रीतिकाल का कवि नायिका का वर्णन कर रहा है तो वो उसके अंग उपांगों को दिखाएगा, या उसने जो आभूषण पहन रखे हैं, या उसने जो वस्त्र पहन रखे हैं, या जो भी नायिका भेद आचार्य कवियों ने बताए उनके बारे में बात करेगा, बस खत्म कर देगा कहानी कविता को।
ठीक।
एक छायावाद का कवि अगर उसी सुंदरी के बारे में, उसी नायिका के बारे में बात करेगा, वो कितना सूक्ष्म सोचती है, कितना सुंदर उसका सोचने का तरीका है, उसका मन कैसा है, उसकी आत्मा कैसी है, और फिर वो एक पारलौकिक दुनिया की तरफ इशारा करके वो नायिका गायब हो जाती और आप उस यात्रा में अनवरत लगे रहते। ये छायावाद और रीतिकाल की कविता में अंतर है। श्रृंगार दोनों में, दोनों ने श्रृंगारिक वर्णन किया। मैंने कहा ना कि धारा क्षीण पड़ी फिर से चलने लगी, लेकिन एक नए रूप में, एक नया वर्जन था। जैसे नोकिया के मोबाइल पहले बहुत तगड़े, उसकी एडवर्टाइजमेंट थी, बहुत तगड़े चलते थे मार्केट में, फिर बीच में एक समय ऐसा है कि लुप्त हो गए, और अब जब फिर से वो एंड्रॉइड फोन बनाने लगे, विंडोज फोन बनाने लगे, तो फिर से थोड़े बहुत दिखने लगे। वर्जन चेंज हो गया। पहले जो जिस प्लेटफॉर्म पे वो लोग फोन बनाते थे वो अलग वर्जन था, वो अलग प्लेटफॉर्म था।
हाँ, वो मान लीजिए वो उनकी सीरीज थी सिम्बियन, वो प्लेटफॉर्म था। फिर जब एंड्रॉयड प्लेटफॉर्म आया, आपकी जो आधुनिक काल की कविता है ना, भारतेंदु युग की और द्विवेदी युग की, समझिए ये एंड्रॉयड एंड्रॉयड युग है। इस समय में नोकिया वाले फोन कमजोर हो गए, जो बहुत पुराने दादा या नाना या एस इस एज के लोग हैं ना, उनके पास आपको नोकिया मिलेगा। नए जितने भी लोग हैं उन सबके पास एंड्रॉयड फोन मिलेगा, सैमसंग का फोन मिलता था। अब अब क्या हो रहा है, वापस वही चीज, जब नोकिया ने अपना वो सिम्बियन वाला प्लेटफॉर्म छोड़ के एंड्रॉयड पे अपना तैयार कर लिया डिवाइस को, तो अब फिर से वो डिवाइस बिकने लगी। अब मार्केट में फिर से आपको नोकिया दिखने को लगेगा। ऐसी स्थिति कविता में भी क्या हुई है, रीतिकाल की कविता में जब नोकिया हावी था मार्केट पर, श्रृंगारिकता हावी थी मार्केट में, और वो श्रृंगारिकता कैसी थी, स्थूल, नायिका के सौंदर्य का, उसके अंग उपांगों का वर्णन था, उसकी आत्मा तक झांकने की नौबत उस श्रृंगारी कवि को नहीं थी। फिर धीरे धीरे करके ये कमजोर हो गई। कोई इक्का दुक्का कवि इस प्रकार की रचना करता था जिसका कोई जिसको कोई वैल्यू नहीं देता था। अब जैसे ही वापस छायावाद आया, इस प्रकार की कविता का फिर से चलन हुआ, फिर से नोकिया डिमांड में आया, लेकिन एक नए वर्जन के साथ में, एक नए प्लेटफॉर्म पे, है ना, एक नए डिवाइस के रूप में, एक नए संस्करण के रूप में वो सामने आया। ठीक यही श्रृंगार जो है रीतिकालीन कविता और छायावादी कविता में देखने को मिलता है। क्लियर? हम्म। इस प्रवृत्ति में कवियों की अतृप्त प्रणय भावना वेदना से रो पड़ी है, यानी कि वेदना का वर्णन है। छायावादी कविता में पीड़ा का वर्णन है, और वो पीड़ा किस कारण से उत्पन्न हुई है ये आपको बताया। पिछले दो दो युग का समय है, भारतेंदु युग का समय, द्विवेदी युग का समय। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद जो समाज में एक तरीके का विप्लव, एक तरीके का विद्रोह हर व्यक्ति में दिखाई दे रहा था, हर नायक की आंखें लाल है और वो आतुर है मरने और मारने पर, तो फिर कवि का मन धीरे धीरे करके इन चीजों से पलायन करता है और वो एक रहस्यमयी दुनिया में जाकर स्थान बनाता है। जैसे एग्जाम्पल समझिए, आपकी तैयारी बहुत अच्छी थी, है ना, रिजल्ट पेपर हुए, पेपर होने के बाद में आप कुछ कारणों से, मे भी हो सकता है कि आपने ओएमआर में एक मिस्टेक कर दी। अभी एक बहुत बड़ा मुद्दा चल रहा है उस पर, एक लड़के ने ओएमआर में मिस्टेक की, उसके नंबर सिलेक्शन से ज्यादा है, लेकिन फिर भी उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया। ऐसा कुछ हुआ किसी के साथ में, वो क्या करेगा बताओ? वो सेलिब्रेट करेगा कि हाँ मेरे नंबर इतने अच्छे आए हैं लेकिन मिस्टेक मेरे से ये हो गई। हंड्रेड परसेंट वो सेलिब्रेट नहीं करेगा।
कवियों ने ही ये जागरूकता फैलाई, कवियों ने ही विप्लव की बात की, कवियों ने ही क्रांति की बात की। अब उनको ऐसा लग रहा है कि हम इन लोगों को जो है ना एक ऐसे ट्रैक पे ले जा रहे हैं जहां पर नृशंसता है, जहां पर निर्दयता है। कविता में ये चीजें नहीं होनी चाहिए, क्योंकि कवि, कविता तो जो है मनुष्य की उदात्तता के बारे में है, कविता मनुष्य के हित के बारे में है, कविता उसके अंदरूनी पक्ष को विकसित करने की बात करती है। वो मारने, मरने, नृशंसता, हत्या, खून, इन सब चीजों में विश्वास नहीं करती है। इन सब, ये सब चीजें कविता का विषय नहीं है। उन कवियों के दिमाग में ये बात आई। अब वो क्या कर रहे हैं, जैसे वो लड़का जिसका सिलेक्शन नहीं हुआ है, जबकि उसके नंबर टॉपर से भी ज्यादा है, वो मायूस होकर के बैठा है एक कोने में और कुछ भी सोच रहा है, कुछ भी सोच रहा है, मतलब कल्पनाओं में और इन सब में खोया हुआ है, वो बाहर ही नहीं निकल पा रहा है, हकीकत को एक्सेप्ट ही नहीं कर पा रहा है। इसी प्रकार का जो माहौल है इन कवियों के भीतर हुआ। ये वेदना किसके प्रति है? खुद के प्रति है, मैक्सिमम टाइम खुद के प्रति है। कवि इस चीज से एक तरीके से अतृप्त है कि ये लोगों की जो मानसिकता बनी है वो मानसिकता अंततः खराब है सभ्यता के लिए, मानव सभ्यता के लिए खराब है। कब तक हम खून खराबा करते रहेंगे, कब तक हम इस तरीके की निर्दयता को, निर्दयता का अनुसरण करते हुए चलते रहेंगे। और इस कारण वो एक रहस्यमयी दुनिया में पलायन चाहता है, वो भागना चाहता है इस दुनिया से। और फिर वो प्रकृति का वर्णन करता है, आत्मा का वर्णन करता है, आत्मा की सुंदरता का वर्णन करता है, कहीं कहीं पर दैहिक वर्णन भी करता है, लेकिन बहुत सूक्ष्म स्तर पर करता है वो, है ना। आप पंत की कवि, सॉरी प्रसाद की कविता देखिए, ले चल मुझे भुलावा देकर मेरे नाविक धीरे धीरे। भुलावा देकर मतलब इसका अर्थ क्या हो गया? भुलावा देने का मतलब क्या? तो बता मत कि कहाँ लेके जा रहा है, ऐसी दुनिया में ले जा जहां पर सब कुछ अलबेला है, सब कुछ जो है एक अलग स्तर का है, एक अलग प्रकार का है। ये जो पलायन है ये इस छायावादी कविता में आपको स्पष्ट रूप से देखने को मिलता है। महादेवी कहती है मधुर मधुर मेरे दीपक जल। कौन से दीपक के जलने की बात कर रही है? वो उनके अंदर जो आत्मा का दीपक है उसके जलने की बात कर रही है, वो उनके अंदर जो विरह का दीपक है उसको जलने की बात कर रही है।
पंत लिखते हैं ग्राम्या में एक सुंदरी का वर्णन करते हुए वो उसके एक अलग ही रूप का विधान करते हैं। वो उसके दैहिक सौंदर्य का वर्णन नहीं करते, बल्कि उसकी आत्मा की सुंदरता का वर्णन करते हैं और हमें एक ऐसी भावभूमि पर ले जाकर छोड़ देते हैं जो कल्पनाओं से हटी पड़ी है। ये छायावादी कविता की विशेषता है। आपको पता है चार आधार स्तंभ रहे हैं इस काव्यधारा के, और रामकुमार वर्मा का नाम भी आए। रामकुमार वर्मा भी छायावादी कवि थे, ठीक है, इस चीज को भी आप ध्यान से याद रखिएगा। रामकुमार वर्मा को कवि के तौर पे कम लोग जानते हैं, लेकिन रामकुमार वर्मा ने छायावादी कविताएं लिखी हैं, ठीक है, इनको विशेष रूप से ध्यान में रखिएगा। बाकी प्रसाद, पंत, निराला और वर्मा को तो आधार स्तंभ के तौर पे जानते ही हैं छायावादी कवियों में। रामकुमार वर्मा के नाम को भी याद रखिएगा। मुकुटधर पांडे का नाम भी छायावाद के रूप में ध्यान में रखिएगा। राम नरेश त्रिपाठी को भी इस संबंध में याद रखिएगा। इन, इन लोगों का छायावाद से कोई ना कोई कनेक्शन है, इसको हम बाद में पढ़ेंगे, जब हम छायावाद पढ़ेंगे उस समय में अलग अलग स्पष्ट रूप से एक एक कवि के बारे में पढ़ेंगे। क्लियर? चलिए, तो आज हम इस क्लास को तो करते हैं यहीं पर एंड। करेक्ट।